गाइस, हम सभी के घरों में तांबे पीतल के बर्तन होते हैं, भगवान की मूर्तियाँ होती है, जैसे कि राधा कृष्ण जी की मूर्तियाँ हो गया, लक्ष्मी गणेश जी की मूर्ति गया हो गया, और भी बहुत सारे मूर्ति हमारे घरों में होते हैं या पीतल के तांबे के बर्तन होते हैं। अगर उसमें ब्लैक स्पॉट आ गया हो, बहुत गंदगी हो गया हो, तो हम कैसे उस गंदगी को हटा सकते हैं और कैसे नया जैसा शाइन ला सकते हैं, वीडियो का टॉपिक आज यही है। आप देख सकते हैं मेरा ये सारे भगवान के बर्तन जो है बहुत ज़्यादा गंदा ब्लैक हो गया। हालांकि मैं इसको हमेशा clean वीक में एक बार clean करती रहती हूँ, फिर भी पता नहीं कैसे ये ऐसे ही हमेशा गंदा हो जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे एक पाउडर का इस्तेमाल किया। इस्तेमाल करने से पहले मैंने यहाँ पे अपने बर्तन को पहले भिगा लिया था। भिगाने के बाद मैं सारे जगह पे अपने ये पाउडर का इस्तेमाल करी और अच्छे से इस्तेमाल करने के लिए मैंने यहाँ पे ब्रश का इस्तेमाल किया। अभी आप मैं क्या कर रहा हूँ ना, एक स्कॉच ब्राइट का इस्तेमाल कर रही हूँ जिससे मैं हल्के हाथों से स्क्रब कर रही हूँ। आपको जोर हाथों से स्क्रब नहीं करना है, तब आपके बर्तन में या भगवान की मूर्ति में जो एक स्पॉट आ सकता है। इसीलिए अभी आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पे स्क्रबिंग करना स्टार्ट किया बहुत हल्के हाथों पे, और आप देख सकते हैं कि वीडियो में आपको दिख रहा होगा कि ये जो है clean होना स्टार्ट हो गया है। ये पाउडर जो मैं इस्तेमाल कर रही हूँ ये है पीताम्बरी का शाइनिंग पाउडर। इसका प्राइस सिर्फ थर्टी फोर रुपीज़ है। आपको अमेज़न, फ्लिपकार्ट, इवन जो तांबे पीतल की दुकान है वहाँ पे भी मिल जाएगा। और अगर आपको ये प्रोडक्ट जो है बेचने के लिए ख़रीदना है तो आप जो है दिव्या ट्रेडर्स से भी खरीद सकते हैं। गाइज, मैं ऐसे ही वीडियो के कंटेंट लाती रहती हूँ, तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अभी देखिए मेरा सारे बर्तन में जितना भी डार्क स्पॉट था ये रिमूव हो गया और कभी आपको अभी डार्क स्पॉट नहीं दिखता होगा। कितना अच्छा रिजल्ट आया है। तो इसी प्रोसेस से अगर आपको clean करिएगा तो आपका भगवान की मूर्तियाँ हो, भगवान के बर्तन हो, clean भी जल्दी हो जाएगा, आपको टाइम भी बच जाएगा और आप भगवान की पूजा में जो है फोकस कर पाएंगे। Thank you guys मेरे साथ जुड़े रहने के लिए, thank you so much. Video को एंड तक देखने के लिए thank you so much guys.